गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं करमजीत अपने क्लास टेंथ की साइंस का लेसन फोर शुरू कर रखा है और उसके अपने एंटीजन और एंटीबॉडी के बारे में अपने जान चुके हैं। एंटीबॉडीज़ के टाइप, उनके कार्य अपने सब कुछ कर लिया है। अपने अब नेक्स्ट जो टॉपिक है रक्त समूह, इसके बारे में जानना है। इसको प्रतिरक्षा जो पहला टॉपिक है वो पूरा हो चुका है। अगला टॉपिक अपने शुरू करना है रक्त समूह। तो देखो अपने शुरू करते हैं। रक्त क्या है? एक प्रकार का जो तरल संयोजी ऊतक है, ये एक गाढ़ा होता है, चिपचिपा होता है और इसका रंग कैसा होता है? लाल होता है। तो रक्त का रंग लाल क्यों होता है? क्योंकि इस हीमो जो डब्ल्यूबीसी है, आरबीसी है, उसमें एक लाल रंग का जो पदार्थ पाया जाता है हीमोग्लोबिन, उसी के कारण हमारे रक्त का रंग कैसा होता है? लाल होता है। और ये कैसा है? तरल संयोजी ऊतक होता है। और यह प्लाज्मा तथा जो रक्त कणिकाओं से मिलकर बना होता है। हमारा रक्त प्लाज्मा से और रक्त कणिकाओं से मिलकर बना होता है और इसमें जो प्लाज्मा है वो 55 प्रतिशत पाया जाता है। 55 प्रतिशत क्या पाया जाता है? प्लाज्मा पाया जाता है। और प्लाज्मा में ही तीन प्रकार की जो रक्त कणिकाएँ हैं वो आगे अपने को मिलती है। W R B C, W B C और बिंबाणु प्लेटलेट्स कहते हैं, जिसे लाल रक्त कणिकाएँ, श्वेत रक्त कणिकाएँ और बिंबाणु। जो लाल रक्त कणिकाएँ हैं इसका जीवन काल अपने पढ़ा था कितना होता है? 120 दिन। और दूसरी बात, इसमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है, इसी के कारण इसका रंग कैसा होता है? लाल होता है। और जो डब्ल्यू आर बी सी है इसका कार्य क्या है? गैसों का परिवहन करना, उनका विनिमय करना। गैसों का परिवहन करती है, उनका विनिमय करती है, आदान प्रदान करती है। ये सब कौन करती है? आर बी सी करती है। इसके बाद जो श्वेत रक्त कणिकाएं हैं ये हमारी क्या करती है? रोगों से रक्षा करती है, रोगाणुओं से हमारी सुरक्षा करती है। तो ये कौन करती है? डब्ल्यू बी सी। और जो प्लेटलेट्स है ये जो रक्त के स्राव को रोकने में सहायता करती है, रक्त का थक्का नहीं जमने देती और थक्का जमने देती है। यदि कि अपना रक्त बहता ही रहे तो फिर आदमी की मृत्यु भी हो सकती है। तो ये सभी के क्या हैं? अलग-अलग कार्य हैं। इसके बारे में अपने पहले भी पढ़ चुके हैं दूसरे लेसन में भी। इसके बाद देखो अगला जो टॉपिक है रक्त समूह। ये अपना न्यू टॉपिक है। रक्त के बारे में तो अपने पढ़ चुके थे। तो रक्त समूह क्या है? इसको सर्वप्रथम कौन से वैज्ञानिक ने खोजा? कोल लैंडस्टीनर। कोल लैंडस्टीनर ने खोजा था। कब खोजा था? 1901 में। 1901 में रक्त समूहों के बारे में वर्गीकरण किया। किसने किया? कोल लैंडस्टीनर ने किया। इसने क्या किया?
कि जो अपने शरीर में सब इसने विभिन्न समूहों का वर्गीकरण किया, जो आरबीसी है उसकी सतह पर जो पाए जाने वाले प्रतिजन है उसी की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर ही इसने समूहों का वर्गीकरण किया कि आरबीसी की सतह पर किस प्रकार का वर्गी प्रतिजन पाया जाता है तो उस मनुष्य का में जो रक्त का समूह है वो उसी प्रकार होता है। जैसे ये आपकी आरबीसी है, जो प्रतिजन इसने माने, दो प्रकार के प्रतिजन माने, एक ए प्रकार का माना, दूसरा क्या माना, बी प्रकार का माना। तो ये आरबीसी है किसी भी मनुष्य की, और यदि इसकी सतह पर ए प्रकार का प्रतिजन उपस्थित है तो उस आदमी का जो ब्लड ग्रुप होगा तो वो कैसा होगा, ए होगा। और यदि इस आरबीसी की सतह पर बी प्रकार का प्रतिजन उपस्थित है तो फिर उस आदमी का ब्लड ग्रुप होगा तो वो कैसा होगा, बी प्रकार का होगा। और यदि ए और बी दोनों ही प्रकार के प्रतिजन किसी भी आदमी की आरबीसी की सतह पर पाए जाते हैं तो उसका जो ब्लड ग्रुप होगा उसको फिर क्या नाम दे दिया, ए बी नाम दे दिया। उसको क्या नाम दे दिया, ए बी। अब देखो कि यदि दोनों ही न हो, कि ए भी नहीं है और बी भी नहीं है, कि आरबीसी की सतह पर किसी भी प्रकार का प्रतिजन उपस्थित नहीं है, तो फिर उस आदमी के ब्लड ग्रुप को क्या नाम दे दिया, ओ। कि उस आदमी का जो ब्लड ग्रुप होगा वो कैसा होगा, ओ होगा। कि लाल रक्त कणिकाओं की सतह पर जो प्रतिजन है, प्रतिजन के दो प्रकार माने, ए और बी, उसी के अकॉर्डिंग कि जो भी प्रतिजन उपस्थित है, ए उपस्थित है तो उस आदमी का ब्लड ग्रुप ए, बी उपस्थित है तो उस आदमी का ब्लड ग्रुप बी, और यदि ए बी दोनों उपस्थित है तो उस आदमी का ब्लड ग्रुप ए बी, और यदि दोनों ही अनुपस्थित है, दोनों ही एब्सेंट है, तो फिर उसको नाम दे दिया कि उस आदमी का ब्लड ग्रुप ओ होगा। इसीलिए इसको क्या कहा गया इस वर्गीकरण को ए बी ओ, क्योंकि इसमें या तो ए आएगा या बी आएगा या ए बी आएगा या ओ आएगा, तो इसको क्या नाम दे दिया कि इस जो समूहीकरण है ए बी ओ समूहीकरण कहा जाता है। कि इस वर्गीकरण को ए बी ओ समूहीकरण कहा जाता है। तो ये है आपका ब्लड ग्रुप के बारे में। इसके अलावा ये तो थी अपने कि प्रतिजन के बारे में कि ये जो प्रतिजन ए और बी, इसके अलावा भी एक अन्य और प्रतिजन है, उसको कहते हैं आर एच। ए बी के अलावा आर बी सी की सतह पर एक और प्रकार का प्रतिजन पाया जाता है, उसको क्या कहते हैं, आर एच प्रतिजन कहते हैं। और इसके दो प्रकार हैं आर एच, यदि तो आर एच उपस्थित है तो तो प्लस, और यदि आर एच अनुपस्थित है तो क्या कहते हैं, माइनस कहते हैं। कि ये आपकी क्या है, आर आर बी सी है, ये आपकी आर बी सी है। इसकी सतह पर ए प्रकार का प्रतिजन भी पाया जाता है और आर एच प्रकार का प्रतिजन भी पाया जाता है। तो फिर आदमी का ब्लड ग्रुप क्या होगा, ए प्लस होगा। तो आदमी का ब्लड ग्रुप क्या होगा, ए प्लस होगा। कब होगा, जब ए प्रकार का प्रतिजन भी पाया जाता है और आर एच प्रकार का प्रतिजन भी पाया जाता है।
तो फिर उस आदमी का ब्लड ग्रुप क्या होगा? ए प्लस। अब यदि ए प्रकार का तो पाया जाता है, लेकिन आर एच प्रकार का जो प्रतिजन है वो नहीं पाया जाता, समझो बात को कि नहीं पाया जाता, नहीं पाया जाता तो फिर उस आदमी का ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा? ए माइनस हो जाएगा। पाया जाता है तो प्लस लग जाएगा और नहीं पाया जाता तो माइनस लग जाएगा। अब एक बात, ए भी पाया जाता है, ए भी पाया जाता है और आर एच प्रकार का भी पाया जाता है, तो फिर उस आदमी का ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा? ए बी प्लस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए बी प्लस हो जाएगा। मतलब पहला जो समझा वो समझा आपने, उसके अलावा एक बात न्यू जो है कि आरबीसी की सतह पर यदि ए बी कि ये आरबीसी की सतह है, इस पर ए बी प्रकार का प्रतिजन भी नहीं पाया जाता और आर एच प्रकार का प्रतिजन भी नहीं पाया जाता, तो उस आदमी का मतलब ए बी प्रकार का नहीं पाया जाता तो उस आदमी का ब्लड ग्रुप क्या होगा? ओ। और आर एच भी नहीं पाया जाता तो फिर क्या हो गया? ओ नेगेटिव। अब यदि आर एच पाया जाता और ए बी नहीं पाया जाता तो फिर उसका क्या हो जाता? ओ पॉजिटिव। ये इतना है आपका रक्त समूह के बारे में। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। बस ये ए बी ओ और आर एच के बारे में है कि जो चीज उपस्थित है वो उसका सर्कल ब्लड ग्रुप होगा। और आर एच के बारे में ये चीज है कि यदि आर एच उपस्थित है तो ब्लड ग्रुप क्या होगा? प्लस में, और यदि आर एच अनुपस्थित है तो ब्लड ग्रुप क्या होगा? माइनस में होगा। ये आपकी पूरी सारणी है कि ए प्लस कब होगा? जब लाल रक्त कणिकाओं पर ए पाया जाता है तब ए प्लस, और ए माइनस जब ए, और इसकी जो एंटीबॉडीज होगी, देखो जब तो प्रतिजन ए है तो उसकी एंटीबॉडी क्या है? बी, उसकी एंटीबॉडी बी। जब बी है तो उसकी एंटीबॉडी ए, मतलब अपोजिट है, अपोजिट है तब ये आर लाल रक्त कणिकाओं के पर आर एच का जो वर्गीकरण है कि आर एच उपस्थित है तो प्लस, आर एच अनुपस्थित है तो क्या है? माइनस। इस पूरी एक लाइन को समझोगे तो आपको जो मैंने बताई है वो सारी बात क्या आ जाएगी, आपको समझ में आ जाएगी। ये जैसे यहाँ पे देखो, इस लाइन को देखो, छठी लाइन को, कि एंटी ए बी है, ए बी नेगेटिव है। छठी लाइन को ध्यान से देखो कि ए बी क्या है? नेगेटिव है, तो फिर आर एच क्या है? अनुपस्थित है, अनुपस्थित है तो नेगेटिव है। ए बी दोनों पाए जाते हैं तो ए बी नेगेटिव है, तो इसके प्रतिजन का जीन प्रारूप क्या होगा? आई ए आई बी। और इसके एंटीबॉडी क्या होंगे? ए बी नेगेटिव है तो इसके एंटीबॉडी में फिर दोनों ही नहीं होंगे, ना तो ए होगा ना बी होगा एंटीबॉडी इसका। और ओ में कुछ भी नहीं होता तो उसके एंटीबॉडी क्या होते हैं? दोनों ही होते हैं। एंटीबॉडी वाली लाइन को आप समझो कि इसका अपोजिट होता है, रक्त समूह का अपोजिट आपकी एंटीबॉडी है। इधर ए है तो उधर बी, इधर बी है तो उधर ए, ए बी दोनों इधर है तो इधर फिर कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी नहीं है। ओ है मतलब ना तो ए है इधर ना बी है, तो इस साइड क्या होंगे? ए और बी दोनों। कि जो एंटीबॉडी होता है वो आपके रक्त समूह का क्या होता है? बिल्कुल अपोजिट होता है।
इसके बाद जिन लोगों का जो रक्त समूह का ए प्रकार होता है, उनके शरीर में जो आई जी एम प्रकार की एंटी जो बी प्रतिरक्षी पाई जाती है, जो प्रतिरक्षी है उसकी उल्टी पाई जाती है, ठीक है। और दूसरी बात, सर्वदाता और सर्वग्राही ग्रुप के बारे में, सर्वदाता ग्रुप के बारे में जानते होंगे कि जो ओ रक्त समूह वाला व्यक्ति है वो क्या है, किसी भी रक्त समूह वाले व्यक्ति को अपना रक्त दे सकते हैं। ओ रक्त समूह वाले जो व्यक्ति हैं वो किसी को भी दे सकते हैं, क्योंकि उनकी जो एंटीबॉडीज है वो दोनों ही होती है, तो वो उसको दे सकते हैं। तो ए बी वाले रक्त समूह क्या होते हैं, सर्वग्राही होते हैं, मतलब वो किसी से भी ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं? क्योंकि ए बी की एंटीबॉडी कोई नहीं होती, तो उनको कोई दिक्कत नहीं है, वो किसी से कोई भी लड़ाई नहीं करेंगे। उनकी जब एंटीबॉडी नहीं होगी तो फिर वो किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसीलिए ए बी वाले सभी से ले सकते हैं और ओ वाले सभी को दे सकते हैं। इसके बाद देखो आर एच फैक्टर के बारे में। आर एच फैक्टर का जो सर्वप्रथम इसकी खोज हुई थी मकाका रिसस नामक बंदर पर हुई थी, इसकी खोज की गई थी। आर एच का जो कारक है वो करीब 417 अमीनो अम्ल का एक प्रोटीन है। 417 अमीनो अम्ल इसका एक जो प्रोटीन है वो क्या है, आर एच कारक है। और इसकी जो खोज हुई थी मकाका रिसस नामक बंदर पर हुई थी। और यह जो प्रोटीन है वो मानव रक्त कणिकाओं की सतह पर भी पाया जाता है। यह जो प्रोटीन है वो मानव रक्त कणिकाओं की सतह पर पाया जाता है। और विश्व में करीब पिचासी प्रतिशत जो मानव है, आबादी है, वो आर एच प्लस लोगों की, और शेष पंद्रह प्रतिशत जो आबादी है वो आर एच माइनस होते हैं। जो प्लस है पंद्रह प्रतिशत, पचासी प्रतिशत जो लोग हैं उनमें आर एच प्लस पाया जाता है, लेकिन बस पंद्रह प्रतिशत ही लोग इसमें हैं जिनमें जो आर एच है वो फैक्टर क्या होता है, अनुपस्थित होता है। पचासी प्रतिशत लोगों में आर एच पाया जाता है, बस पंद्रह प्रतिशत लोगों में ही आर एच नहीं पाया जाता। तो ये था आपका आर एच के बारे में और रक्त समूह के बारे में। और एक व्यक्ति को यदि दूसरा मतलब गलत जो रुधिर चढ़ जाता है तो उनकी जो एंटीबॉडीज है वो एक दूसरे को नष्ट कर देते हैं, उसी के कारण आदमी की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो एक बात और कि जब किसी मतलब कोई लेडीज़ है तो उसकी जब भ्रूण है उसके बच्चे की जो उसका तो आर एच प्लस है, लेकिन उसके बच्चे का जो आर एच माइनस फैक्टर है, तो जब जन्म के समय ये दोनों क्या हो जाते हैं, मिल जाते हैं, तो प्रथम जब प्रसव होता है उसके समय ये दोनों मिल जाते हैं, तो फिर क्या होता है कि उस समय महिला के शरीर में आई जी जी आई जी जी बन जाता है। आई जी जी प्रकार का एक जो एंटीबॉडीज है, प्रतिरक्षी है, वो बन जाता है। तो प्रथम प्रसव के समय तो कुछ नहीं होता, लेकिन जब दूसरे प्रकार, दूसरी बार प्रसव होता है तो उसमें भी यदि आर एच प्लस महिला का और उसका आर एच माइनस है तो ये जो पहले से ही उसके शरीर में ये आई जी जी बना हुआ है, ये उसके भ्रूण को नुकसान पहुंचा सकता है। तो इसीलिए यदि अपने प्रथम प्रसव के 24 घंटों के भीतर ही माता को आई जी जी प्रतिरक्षियों का जो इसके विरुद्ध का जो एंटी जो आर एच डी का जो टीका लगा सकते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, रोहम कहते हैं। फिर उससे क्या हो जाती है, उसका विनाश हो जाता है और प्रतिरक्षी उत्पन्न होने से वो रोक देते हैं। तो इसी से कई बार ऐसा होता है कि ध्यान न दिया जाए तो प्रथम प्रसव के बाद फिर दूसरा जो प्रसव है उसमें दिक्कत आती है ये आर एच फैक्टर के कारण। तो ये था आपका आर एच फैक्टर। इसके बाद देखो अगला है रक्तदान। इस टॉपिक को अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।